आज की दुनिया में ऊर्जा बचाने के साथ साथ समय बचाना भी काफ़ी ज़रूरी है, जिसका जागता उदाहरण रिंकू कंपनी के संस्थापक प्रहलाद अग्रवाल ने उन्नीस सौ उनासी वर्ष से ट्रक के ऊपर कार और उन्नीस सौ तिरासी वर्ष से ट्रेलर पर ट्रैक्टर ट्रांसपोर्ट करने का संकल्प किया, जिसके बाद आज किसानों को जल्द ट्रैक्टर मिलने की वजह बन चुका है।
आमतौर पर यह माना जाता है कि भारत में ऑटोमोबाइल निर्माण संयंत्रों से डीलर नेटवर्क तक एकदम नई कारों को ट्रांसपोर्ट करने की शुरुआत 1980 के दशक की शुरुआत में मारुति सुजुकी के आगमन के साथ हुई थी। इसका उद्देश्य संभावित खरीदार को जीरो माइल कार डिलीवरी करना था। यही से लंबे कार कैरियर्स का दौर शुरू हुआ। एक समय था जब 22 मीटर लंबी ट्रकें 10 ऑल्टो या 10 110 कारों को एक साथ ले जाती थी। बाद में वाहनों की लंबाई 18.75 मीटर पर स्थिर हो। कारों को ट्रक पर ले जाने की प्रक्रिया मारुति सुजुकी के आने से काफी पहले शुरू हो चुकी थी। आनंद में स्थित गुजराती व्यवसायी ने मारुति सुजुकी से पहले ही पैसेंजर कारों को ट्रक पर ले जाने का अनूठा मॉडल पेश किया था। ऑटो पाइला एक फीट डीलर के कनुभाई पटेल और वर्धामना के रिंकू कमर्शियल कैरियर्स के प्रहलाद अग्रवाल ने चार प्रीमियर पैंथिनी कारों को ट्रक पर लादकर मद्रास के सुंदरम मोटर्स और मदुरई की टीवीएस तक पहुंचाया। ये कारें चमचमाती और शानदार स्थिति। उस दौरान से आज तक प्रहलाद अग्रवाल ने काम बरकरार रखा, जिसकी सराहना करते हैं। भारत में पहली बार ट्रेलर पर कार और ट्रैक्टर ट्रांसपोर्ट करने का मानस तैयार किया गया था, जिससे सरकार को काफी हद तक मदद मिलने से ये काम सुचारू रूप से सफलता होने में प्रेरित हुई। एक ही झटके में दो लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए थोक में वाहनों के परिवहन के नए तरीके खोजने के लिए प्रेरित लोगों की आवश्यकता थी, जिससे ईंधन की बचत हुई। जीरो माइलेज वाले वाहनों की ग्राहकों तक पहुंची हुई। प्रदेश में भी इस तकनीकी का उपयोग कर प्रगति प्राप्त हुई है। इससे एक समय में नौ कार ले जाना संभव हो गया और कुवैत के पास कारों के थोक शिपमेंट के लिए व्यवस्था है, जैसे कि तस्वीर में देखा जा सकता। हालांकि इस उपलब्धि को हासिल करने के लिए प्रहलाद अग्रवाल को एक लंबा सफर तय करना पड़ा। उनकी उन्नीस सौ उनासी का सफर आज उनकी 80 साल की उम्र होने पर सफलता महसूस करती है। साथ ही डीलरों मेसर्स के कनुभाई पटेल, ऑटो पार्ट्स आनंद और रिंकू कॉन्ग कमर्शियल कैरियर्स के मालिक प्रहलाद राय एम अग्रवाल ने रिंकू कमर्शियल कैरियर्स द्वारा पद्मिनीज की थोक शिपमेंट लॉन्च करने के लिए अपनी व्यावसायिक समझ को एकजुट किया था।
कार के साथ किसानों को जल्द ट्रैक्टर मिलने की सोच से ट्रेलर पर आज एक साथ आठ ट्रैक्टर की ट्रांसपोर्टिंग होती है। यह काफ़ी दिलचस्प बात है। साथ ही प्रहलाद अग्रवाल द्वारा की गई सामाजिक कार्य की शुरुआत में सारथी ड्राइवरों के लिए गोपाल परिवार फाउंडेशन की स्थापना कर सारथी के कृपा दृष्टि में सहायता कर रहे हैं। गोपाल परिवार फाउंडेशन का मानस है कि ज़्यादा से ज़्यादा सारथी देश के कल्याण हित में आगे आके देश और प्रगति पर पहुंच। जीरो माइल का कंसेप्ट पर्यावरण के अनुकूल भी था। सोचिए, इतने सारी कारों को सड़क के जरिए ले जाया जाता तो आज तक न जाने करोड़ों का ईंधन खर्च होता। इस नवीन मॉडल ने भारत को ईंधन के आयात पर खर्च होने वाले करोड़ों रुपए बचाए। बेशक रिंकू कमर्शियल कैरियर्स अब केवल कृषि ट्रैक्टरों के परिवहन पर ध्यान केंद्रित करता है। बचा समय, ईंधन और श्रम शक्ति उस दौर से देखा जाए तो आज के घड़ी तक करोड़ों का ईंधन तो बचा ही है, मगर साथ में लोगों का समय और श्रम शक्ति बचने से काफ़ी सहायता सरकार और ग्राहकों को हुई है। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से संवाददाता की रिपोर्ट।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
बार बार उठो बैठो।
तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। कॉल या Visit करें www.pilesfistulacure.com।